Hello and I welcome you all मैं हूं Dhananjay. 14 और 15 अगस्त को World Health Organization ने mpox या मंकी पॉक्स को Global Emergency डिक्लेयर कर दिया। इनका नाम है डॉक्टर टेड्रोस और ये World Health Organization के डायरेक्टर जनरल हैं। हालांकि जब आप इनका रोल देखेंगे कोविड वायरस के आसपास तो काफी सस्पिशियस था, जहां पे इनके बहुत सारे ऐसे स्टेटमेंट्स आए थे जहां पे ये चाइना को ब्लाइंडली फेवर कर रहे थे और ये इन्वेस्टिगेशन सेटअप नहीं करवाना चाह रहे थे जिससे कि ये मालूम पड़ सके कि जो कोविड वायरस था वो चाइना के लैब से इमर्ज हुआ था। लेकिन जहां तक बात किया जाए mpox के बारे में तो ऐसा लगता है कि समय रहते हुए सर्कुलर इशू किया गया है। अगर आप बात करें मंकी पॉक्स के जो पेशेंट्स होते हैं वो कुछ इस तरीके से दिखते हैं जब उनको मंकी पॉक्स का वायरस उनके बॉडी में फैल जाता है तब। हालांकि मैं फिर भी बोलूंगा कि ये फोटो बहुत हद तक देख के कम डर लगता है, लेकिन अगर आप इंटरनेट पर सर्च करेंगे तो आपको बहुत ही एक्सट्रीम केसेस भी देखने को मिलेगा। ये हमारे सामने World Health Organization का वेबसाइट खुला हुआ है जिसके हिसाब से मंकी पॉक्स का जो वायरस होता है वो प्राइमरीली जो बंदर होते हैं उससे फैलता है, बंदर से फिर किसी और एनिमल में फैलता है, या ऐसा भी हो सकता है कि बंदर के बाद वो डायरेक्टली आदमी में फैल जाए। और एक बार जब आदमी में फैल जाता है तो फिर किसी भी तरीके से अगर उस आदमी के कॉन्टैक्ट में कोई आता है या उसका जूठा खाना खाता है या उससे किसी भी तरीके से अगर ब्लड लेता है तो इन सब कुछ तौर तरीकों से मंकी पॉक्स का वायरस फैल जाता है। जहां तक बात किया जाए तो अफ्रीकन नेशंस में या ऑलमोस्ट दुनिया के सभी देशों में नॉन वेज फूड खाने का जो चलन है वो काफी है। तो ऐसा ही कुछ हमें देखने को मिलता है अफ्रीकन countries में भी। तो जो अब तक का रिसर्च कहता है वो यही कहता है कि जो मंकी पॉक्स वायरस है वो बंदरों से इंसान में आता है। जैसा कि नॉर्मली देखा जाता है कि बीमारी अलग-अलग लोगों के बॉडी में अलग-अलग तरीके से बिहेव करता है, वैसा ही कुछ हमें देखने को मिलता है मंकी पॉक्स में भी। और जहां तक बात किया जाए तो बच्चे और प्रेग्नेंट वुमेन सबसे ज्यादा वनरेबल होते हैं मंकी पॉक्स वायरस से कॉन्टेमिनेट होने के लिए। और जो कुछ लक्षण देखे गए हैं वो कुछ इस तरीके से है कि जिसको भी मंकी पॉक्स वायरस जिसके बॉडी में घुस जाता है उनको सिर दर्द होता है, बदन में काफी दर्द होता है, काफी हाई फीवर भी हो जाता है और कितनी बार खाना खाने में भी जो जब हम खाने को जब हम निगलते हैं तो उस वक्त भी काफी पेन होता है गले में। तो ये सब कुछ कॉमन एक सिम्टम्स देखा गया है जब मंकी पॉक्स किसी भी इंसान के शरीर में घुस जाता है तब। जो सबसे अच्छी बात है मंकी पॉक्स के बारे में वो ये है कि इसका जो वैक्सीन है वो अवेलेबल है। लेकिन जब मैं कह रहा हूँ कि इसका वैक्सीन अवेलेबल है तो इसका ये कहीं से मतलब नहीं होता है कि हम इसके बारे में पढ़ना या इसके बारे में जानकारी हम लेना छोड़ दें। किसी भी तरीके से अगर ये एपिडेमिक से पेंडेमिक बन जाता है तो उस वक्त ये काफी मुश्किल हो जाएगा किसी भी देश के लिए या इनफैक्ट पूरे ग्लोबल प्लेटफॉर्म के लिए कि वो इतने ह्यूज नंबर में जो वैक्सीन है उसको प्रोड्यूस करें और प्रॉपर तरीके से जो वैक्सीन्स है उसको अलग अलग देशों में डिस्पैच करें। और बात सिर्फ वैक्सीन्स का ही नहीं होता, हमें कोविड का दौर याद है जहां पे हम लोगों सिर्फ वैक्सीन का इस्तेमाल नहीं किए थे बल्कि उससे संबंधित बहुत सारे चीज़ों का रिक्वायरमेंट हुआ था, जैसे कि सिरिंज हो गया या मास्क हो गया या और भी जो सैनिटाइजर है वो भी हो गया। और बहुत हद तक जो इकोनॉमिक लॉस हुआ है वो अभी तक बहुत सारे देश वहां से रिकवर भी नहीं कर पाए हैं। तो हर वक्त यही कहा जाता है कि प्रिकॉशन जो होता है वो क्योर से कहीं ऊपर होता है। ये World Health Organization का वेबसाइट है, अगर आपको और भी जानकारी जानना है मंकी पॉक्स के बारे में तो आप इस वेबसाइट को जाके विजिट कर सकते हैं। और जहां तक बात किया जाए कि ये मंकी पॉक्स फैला कहां से, आउटब्रेक कहां से हुआ, तो इसके बारे में कहा जा रहा है कि ये Democratic Republic ऑफ Congo से ये फैला है और आसपास के जितने भी जो देश हैं, रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो या रवांडा, इन सब देशों में भी जो पेशेंट्स हैं मंकी पॉक्स के वो देखने को मिले हैं। और बीते रोज एक केस पाकिस्तान से भी आया। तो कहने का मतलब है कि जिस हिसाब से ये मंकी पॉक्स फैल रहा, ये बेहद ज़रूरी है देशों के लिए कि जो पर्याप्त एक प्रिकॉशंस होता है उसको इम्प्लीमेंट किया जाए और बहुत ही सख्त तरीके से इम्प्लीमेंट किया जाए। और अगर किसी भी तरीके से ये अधिक लोगों में फैलता है तो उसके बाद उसको रोकना उतना ही मुश्किल हो जाएगा। और जहां तक बात किया जाए मंकी पॉक्स के बारे में, तो जुलाई 2022 को भी World Health Organization ने इसे Global Emergency डिक्लेयर किया था। उस वक्त का जो डेटा सजेस्ट करता है उसके हिसाब से मंकी पॉक्स कुछ 116 देशों में फैल गया था, जिसमें लगभग 200 से भी अधिक लोगों की जिसमें जान गई थी और साथ में 1 लाख से भी अधिक लोग मंकी पॉक्स के जो वायरस है उससे इम्पैक्ट हुए थे। और जहां तक बात किया जाए इस साल के बारे में, तो अब तक जो रिपोर्ट सजेस्ट कर रहा उसके हिसाब से कुछ 14,000 अब तक मंकी पॉक्स के जो केसेस है वो आ चुके हैं और लगभग कुछ 524 रिपोर्टेड डेथ हैं। और जहां तक बात किया जाए 2022 का कंपैरिजन में 2024, तो इस साल जो वायरस का फैलने का जो स्पीड है वो 2022 के हिसाब से कहीं ज़्यादा है और कहीं डेडली है। कुछ अच्छी बातों में से एक अच्छी बात यह है कि अब तक ये अफ्रीकन कंट्रीज में ही फैला है और वो भी बहुत ही लिमिटेड कंट्रीज में। तो कहने का ये मतलब नहीं है कि अगर अफ्रीकन कंट्रीज में फैला है तो वो एशियन कॉन्टिनेंट में नहीं फैलेगा, और अगर किसी भी तरीके से अफ्रीकन कंट्रीज में फैला है तो उसके बारे में हमें ध्यान नहीं देना चाहिए। कोविड वायरस कहीं और से निकला था और वो पूरे दुनिया को अपने गिरफ्त में ले लिया था, तो हम इसको बहुत ही छोटे तरीके से ना देखें बल्कि इसको हम बहुत ही कंसर्न तरीके से देखें। और अगेन ये देशों की जिम्मेदारी बनती है कि जो भी एक प्रिकॉशन का मेजर है as per World Health Organization उसको इम्प्लीमेंट किया जाए। और जहां तक बात किया जाए कि जब World Health Organization public health emergency of international concern जैसे शब्द को इस्तेमाल करता है तो ये एक इंडिकेशन होता है देशों के लिए कि इस वायरस के बारे में आप जागरूक रहें और अपने देश के लोगों को जागरूक करें और किस तरीके से ये वायरस को रोका जाए, इसके खिलाफ जो भी एक नेसेसरी स्टेप्स हैं उसको आप लें। और जहां तक बात किया जाए चाइना के बारे में, तो हम सभी को पता है कि किस तरीके से चाइना के ऊपर कोविड के दौरान ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग एलिगेशन लगे थे कि कोविड वायरस चाइना के वुहान लैब से निकला है। इन्हीं सबको देखते हुए गवर्नमेंट ऑफ चाइना बहुत ही स्ट्रिक्ट तरीके से कुछ स्टेप्स लेते हैं, जहां पे उन लोगों ने ये इंश्योर किया है कि किसी भी तरीके से अगर मंकी पॉक्स इंपैक्टेड कंट्री से उनका कोई भी कार्गो आता है या वहाँ से कोई भी लोग आते हैं तो उनका प्रॉपर टेस्ट होगा और अगर सामान आता है तो उसको प्रॉपर तरीके से सैनिटाइज किया जाएगा। जो अब तक अच्छी बात है भारत के लिए कि जब तक मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तब तक ऐसा कहीं से पढ़ने को नहीं मिला है कि मंकी पॉक्स से कोई पेशेंट भारत में है। तो कहने का मतलब है कि ओवरऑल अगर ये भारत तक ना पहुंचे तभी बेहतर है, लेकिन जिस तरीके से world health organisation ने इसको एपिडेमिक के कैटेगरी में रखा तो ये भी अपने आप में काफ़ी कंसर्निंग है। एपिडेमिक कैटेगरी में रखने का मतलब ये होता है कि वो वायरस अभी भी बहुत ही लिमिटेड एरियाज में फैला है। जब वो पैंडेमिक हो जाता है तो वो एक सही सेंस में एक ग्लोबल कंसर्न हो जाता है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.